हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, हमारे हाथ में है वर्धन। दोस्तों, इस वर्धन में मिला क्या होता है, AD3E और ई मिला होता है। इसका यूज हम अपने पशु में कब, कहाँ और किस जगह करते हैं। दोस्तों, यह 100 ग्राम और एक केजी में आपको यह मार्केट में मिलता है। 100 ग्राम की एमआरपी एक सौ नब्बे रुपये आपको मिलेगा। इसका यूज हम कहाँ करते हैं, मैं आज आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ। दोस्तों, सबसे पहली बात, पशु जहाँ पर रिपीट करती हैं, आपने देखा होगा आपकी गाय भैंस बार बार रिपीट कर जाती है, पशुपालक परेशान हो जाता है, उनकी पशु बार बार रिपीट करती है, गाभिन नहीं होती है, अधिक समय तक हीट में रहती हैं। उनके साथ साथ होता क्या है, समय से यूट्रस में ओवुलेशन नहीं बनता है, समय से हार्मोन्स एक्टिव नहीं होता है, उसके साथ साथ ब्लड आ जाता है। जब भी पशु हीट में आती है या फिर एआई होने के बाद पशु में ब्लड आ जाता है, गाय ब्लड दे देती है, उसमें भी आपकी पशु गाभिन नहीं होती जो पशु ब्लड देती है। तो इन सारे कंडीशन में आप इस वर्धन पाउडर का यूज कर सकते हैं। उसके साथ साथ दोस्तों, अगर आप अपने गाय भैंस को जल्दी से जल्दी तैयार करना चाहते हो, जैसा कि आप सब जानते हो कि गाय हमें एक भैंस को अच्छे से तैयार करने में करीब साढ़े तीन से चार साल लग जाते हैं तैयार करने में। लेकिन अगर आप इस वर्धन को देते हो तो आपकी पशु जैसे गाय है वह आप तीन महीने में पूरी तरह से प्रॉपर तैयार कर सकते हो और रुकने के भी गारंटी होती है। उसके साथ साथ गाय अगर होगी तो गाय को आप दो साल में तैयार कर सकते हो, डेढ़ से दो साल के अंदर। तो उसके साथ साथ जहाँ पे आपकी पशु कमज़ोर हैं, सुस्त हैं, उनके शरीर पर लाइट नहीं होता। आपने देखा होगा बहुत सारे पशु को उनका शरीर रूखा रूखा होता है, उनके शरीर पर कोई भी लाइट नहीं होता है। वर्धन को देने से आपकी पशु चमकीला होगा, अच्छा सा दिखेगा और बीमार कम से कम होगा। इन सारी समस्याओं के लिए भी आप इस VARDHAN AD3E को दे सकते हैं। उसके साथ साथ जहाँ पे आपके पशुओं में अबॉर्शन की समस्या होती है, जैसे आपने देखा होगा कि आपकी पशु चार पाँच महीने की गाभिन है और अबॉर्शन हो जाता है, यानी समय से पहले बच्चा दे देती है। तो अगर आप इस वर्धन पाउडर, वर्धन मिनरल को खिला देते हो, सौ ग्राम केवल दो तीन महीने में एक बार अगर आप दे देते हो तो कभी भी आपके पशु में रिपीट ब्रीडिंग के साथ साथ अबॉर्शन भी नहीं होगा। आपको यह देना है। तो दोस्तों, आपको डेली देना है पाँच ग्राम, आपको डेली पाँच ग्राम देना है और एक महीने तक लगातार। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद हमारे प्यारे दोस्तों।